अस्सलामुअलैकुम, welcome to Student Tube. आज के इस lecture में chapter number 2 I.COM Part 1 Business Math book है Shahid Jamal की। चैप्टर है ratio, proportion and percentage. Question number है 2.69 part A. The cost price of an article is rupees 300 and its selling price is rupees 345. Find the profit, find the profit और लॉस परसेंट। तो यहाँ पे कॉस्ट प्राइस है 300 और सेलिंग प्राइस है 345। तो लॉस या फिर प्रॉफिट ये हमें फाइंड करना है। सो, अगर हम देखें तो प्रॉफिट का फार्मूला क्या होता है, प्रॉफिट इज़ इक्वल टू, पहले तो हमें ये फाइंड करना है कि ये प्रॉफिट है या लॉस है। तो अगर हम देखें तो कॉस्ट प्राइस यानी कि बेचने वाली प्राइस है इसकी 345 एंड कॉस्ट प्राइस है 300। तो profit is equal to S P minus C P. So S P है यहाँ पर सेलिंग प्राइस 345 माइनस कॉस्ट प्राइस 300। तो कितना आया हमारे पास, 345 में से 300 गए, 45 आया। ठीक है, तो प्रॉफिट कितना है 45। अब हमें इस, इस प्रॉफिट का परसेंट निकालना है। तो परसेंट प्रॉफिट कैसे निकालते हैं हम लोग, 45 को डिवाइड करना है हमें सीपी यानी कि कॉस्ट प्राइस 300 और फिर मल्टीप्लाई करना है 100 से, तो आंसर आ जाएगा 15%। ठीक है, फिर है B, a fruit seller bought 50 K G mangoes at rupees 25 per K G and sold all the mangoes for rupees 1450। Find the loss और गेन परसेंट। तो यहाँ पर पहले हम देखते हैं कि 50 किलो आम के जो टोटल पैसे हैं वो कितने बने। ठीक है, ये तो इसकी बेचने की अमाउंट है ना, बट एक्चुअल कॉस्ट क्या बनी थी इसकी, तो वो है यहाँ पर, अ, अगर 50 के जी मैंगोज़ हैं तो अगर हम इसको मल्टीप्लाई करें 25 पर के जी, ठीक है, तो ये कितने हो जाएंगे 1250, यानी कि ये क्या है 1250 क्या है इसकी कॉस्ट प्राइस है। ठीक है, यह है कॉस्ट प्राइस। अब यहाँ पर हमें फाइंड करना है प्रॉफिट। सो हमारे पास सीपी आ गया और एसपी पहले, पहले से मौजूद है। सो प्रॉफिट हम फाइंड करेंगे इज़ इक्वल टू, पहले सेलिंग प्राइस डाली जाती है ना, सो एसपी डालेंगे 1450 माइनस 1250, तो कितना आया 200। अब परसेंट में फाइंड कर लेते हैं। अब यहाँ पर देखें तो हमें ये कैसे पता चला कि ये प्रॉफिट है या वो, अगर यहाँ हमारे पास यहाँ पर माइनस में आंसर आ रहा होता तो मतलब कि ये लॉस था। ठीक है, तो परसेंट प्रॉफिट, तो ये हो गया 200, यानी कि प्रॉफिट डिवाइड होगा सीपी से यानी कि 1250 से और मल्टीप्लाई होगा 100 से, तो आंसर आ जाएगा 16%। तो I hope कि आज के क्वेश्चन आपको अच्छे समझ आ गया होगा। मज़ीद क्वेश्चन एंड एक्सरसाइजेस के लिए चैनल को करें Subscribe और साथ ही अपने classmate and फ्रेंड से शेयर भी ज़रूर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।